तो हाय गाइस तो अब हम करेंगे question number B substring removal game. ये है आपका Codeforces educational round 93 का क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में दिया हुआ क्या है, ये मैं ऐसे पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको यहाँ समझा दे रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ कि हमें एक स्ट्रिंग दिया हुआ है, ठीक है, और वो वो सिर्फ बाइनरी स्ट्रिंग है, या तो वन हो गया तो ज़ीरो हो गया, तो one one zero zero one one one, ठीक है। अब इसमें क्या दिया हुआ है कि दो प्लेयर खेल रहे हैं और दोनों प्लेयर में या तो वो क्या कर सकते हैं, या तो कंसेक्यूटिव वन हटा सकते हैं या तो कंसेक्यूटिव ज़ीरो हटा सकते हैं, ठीक है। और विनर कौन होगा, जो सबसे ज़्यादा कंसेक्यूटिव वन हटाएगा। जैसे ये नहीं कि ये ये वन को एक ही लेंगे, ये तीन वन है इसलिए तीन लेंगे, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा कंसेक्यूटिव वन हटाएगा वो जीत जाएगा, ठीक है। तो ये दिया हुआ है। तो मान लीजिए हमारा जो स्ट्रिंग है वो ऐसा है, one one zero zero one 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 zero zero one. तो क्योंकि हमें सबसे ज़्यादा वन हटाना है तो ऑप्टिमल प्ले का ऑप्शन क्या होगा कि हम जो जहाँ मैक्सिमम वन है उसे हटाए। जैसे ये यहाँ तीन वन है तो हम इसे तीनों को हटा दें, सबसे ऑप्टिमल यही होगा, तब तब हमारा स्कोर सबसे ज़्यादा होगा। अगर हम इसको हटाएंगे तो दो होगा और जो हमारा प्लेयर नंबर बी है वो ये उठा लेगा, तो वो दिक्कत आ जाएगा, ठीक है। तो दिक्कत आपका, तो आपको सबसे ऑप्टिमल यही है कि आप जहाँ मैक्सिमम कंसेक्यूटिव वन है उसे उठा लें, ओके। अब एक चीज़ आप सोच सकते हैं कि हम मैं क्या करूँगा कि अब कॉन्सिक्यूटिव ज़ीरो भी हटा सकते हैं, तो ये ज़ीरो को हटा के मैं टोटल फाइव वन उठा लूँगा। तो इसमें आपकी बेवकूफ़ी ही होगी, क्यों? क्योंकि आप तो ज़ीरो हटा देंगे, अब अगला जो प्लेयर होगा वो क्या करेगा, वो चार, ये जो पांचों वन है ये उठा लेगा। आप एक भी, आपको तो आपका क्या हुआ कि आप यहाँ पाँच उठाने का सोच रहे थे, लेकिन आप क्योंकि ज़ीरो हटाए तो आपको एक भी नहीं हुआ, और जो दूसरा प्लेयर है वो दो और तीन पाँच उठा के निकल लेगा, ठीक है। दिक्कत यहाँ आएगा, तो आपको ऑप्टिमली खेलना है, तो ये ज़ीरो हटाना ऑप्टिमल Solution नहीं है। तो तो क्योंकि हमें सिर्फ वन से ही काम है तो हम सिर्फ वन को ही गौर करेंगे, ज़ीरो को हम नहीं देखेंगे। ज़ीरो को हम लास्ट में जो प्लेयर बचेगा पूरा ज़ीरो एक साथ उठा लेगा और game वैसे ख़त्म कर देगा, तो ऐसे ही होगा। तो हम क्या करेंगे कि जो हमारा जो स्ट्रिंग दिया है उसमें जितना कॉन्जिक्यूटिव वंस है उसका, उसको हम सब गिनेंगे, उसका लेंथ काउंट करेंगे, ठीक है। मान लीजिए यहाँ वन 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 है, ठीक है, यहाँ फिर ये कुछ ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर यहाँ वन वन है, यहाँ टोटल चार कॉन्जिक्यूटिव वन है, यहाँ टोटल दो है, फिर यहाँ ज़ीरो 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 है, फिर यहाँ one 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 one, तो यहाँ पाँच है, ठीक है, फिर ज़ीरो एक और फिर वन वन है, यहाँ दो है, ठीक है। तो हमारा कॉन्जिक्यूटिव वन क्या क्या कितना कितना हो गया, फोर टू फाइव टू। तो ऑप्टिमली खेलने के लिए हम सबसे पहले क्या उठाएंगे, ये जो पाँच वन था इसे उठाएंगे, जो फाइव जो वंस थे इसे उठाएंगे, तो सबसे पहले हम इसे उठाएंगे, फिर जो नेक्स्ट प्लेयर होगा वो ऑप्टिमल खेलने के लिए ये उसे उठाएगा। फिर उसके बाद जो हम खेलेंगे टू और टू ही बचा तो एक टू हम, मैं उठा लूँगा, एक टू दूसरा प्लेयर वो उठा लेगा। तो यहाँ हम कितना हमारा आंसर आएगा? फाइव और टू तो हमारा आंसर आएगा सेवन, क्योंकि हमने सेवन वन उठाया, ठीक है। तो यही लॉजिक लगाएंगे, हम क्या करेंगे, जितना कॉन्जिक्यूटिव वन है उसका उसका लेंथ हम गिनेंगे, ठीक है। तो जैसे फाइव था तो जैसे हमारा एक मान लीजिए आप गिनते तो हमारा जाता है जैसे five four six seven one two, तो हम क्या करेंगे, इसे सॉर्ट कर लेंगे, सॉर्ट कर लेंगे seven six five four two one, ऐसे ऐसे सॉर्ट कर लेंगे, ठीक है। ऐसा सॉर्ट करने से क्या होगा कि हमारा जो सबसे जो ऑप्टिमल प्ले होगा वो सबसे आगे आ जाएगा और जो लीस्ट ऑप्टिमल प्ले होगा वो पीछे चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो जीतने के लिए हमें क्या करेंगे, सेवन उठाना पड़ेगा, तो सबसे पहले सेवन उठाएंगे, नेक्स्ट प्लेयर ये उठाएगा, फिर हम ये उठाएगा, फिर नेक्स्ट ये उठाएगा, फिर मैं ये उठाऊंगा, ठीक है। यही करना है, यही सिंपल सा यही लॉजिक पे कर रहे हैं हम सॉल्व। तो आइए मैं आपको इसका कोड दिखा दूँ अब। तो इसका कोड का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। तो आइए दिखाता हूँ अब क्या क्या किया मैंने। ये देखिए, यहाँ स्ट्रिंग जो है एस को इनपुट ले लिया है, यहाँ एस में मैंने ज़ीरो ऐड किया है। ये क्यों ऐड किया है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, ठीक है, जब क्योंकि वो लास्ट में ही इसका काम है। तो अब देखिए एक वेक्टर we हमने ले लिया है, सी ले लिया है ज़ीरो, एल ले लिया है ज़ीरो। तो सी क्या है, सी है आपका काउंटिंग की कितना जो वन का जो कॉन्सिक्यूटिव वन का लेंथ है, ये लेंथ काउंट करेगा कितना हमारा वन आ रहा है, और ये हमारा लेंथ, ये वेक्टर का लेंथ काउंट करेगा कि कितना कॉन्सिक्यूटिव वंस है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, सी काउंट करेगा कि जैसे एक दो तीन चार है तो चार वन है ना, तो सी काउंट करेगा चार, और एल क्या करेगा, एल प्लस वन कर लिया क्योंकि हमने हमें एक और सेट मिल गया है कॉन्सिक्यूटिव वंस का, यही है। अब क्या हो रहा है, ये सब तो हो गया। इफ़ जो कैरेक्टर हम क्या हम क्या कर रहे हैं कि जो स्ट्रिंग के ऊपर आइटरेट कर रहे हैं, अगर जो पहला जो कैरेक्टर है वो वन है तो हम सी प्लस प्लस कर लेंगे। इसका मतलब क्या है कि उसका लेंथ अभी बढ़ ही रहा है। अब एल्स में आएंगे, else v dot push back, push back c, c is equal to zero. ये क्या है कि जो हमारा लेंथ है, तो जैसे हमारा लेंथ आया यहाँ चार, तो इस चार को हम वेक्टर में पुश बैक कर दिए हैं, चार यहाँ आ गया है, और जो लेंथ है वो प्लस हो गया था, पहले लेंथ ज़ीरो था, अब क्योंकि एक करेक्टर आ गया है तो लेंथ को प्लस प्लस कर देंगे और ये हो जाएगा वन, ठीक है। अब फिर वैसे ही होगा, फिर मान लीजिए हमें और फिर ज़ीरो ज़ीरो मिला, उसके बाद फिर और दो वन मिले, तो सी अब यहाँ हो जाएगा दो, यहाँ हम टू इंसर्ट करेंगे और लेंथ जो एल था वो आपका हो जाएगा टू। यही हो रहा है यहाँ पे।
अब मैं क्या किया हूँ कि इसको सॉर्ट कर दिया हूँ, ठीक है। एक बात का ध्यान रखिए, मान लीजिए आपका ऐसे होता one one zero zero one one, ठीक है, तो ये तो पुश हो जाता। अगर अगर ये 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 हम नहीं करते तो ये पुश हो जाता, ठीक है। फिर यहाँ आता, ये दोनों पुश नहीं होता, फिर यहाँ आता, ये दोनों सी में काउंट हो जाते, सी में काउंट हो जाते, सी प्लस प्लस होते, सी टू हो जाता है, इसका कोई दिक्कत नहीं कि ये नहीं होता, ये होता, ये सही है। लेकिन यहाँ देखिए v dot push back, else v dot push back, ये जो पार्ट है ये होता ही नहीं। क्यों? क्योंकि ये पुश बैक होने के लिए इसको ज़ीरो होना ज़रूरी है, ये जब ज़ीरो होगा तभी ये यहाँ आएगा, अगर नहीं रहता तो नहीं आता। तो इसीलिए मैं क्या किया हूँ कि सेफ्टी के लिए यहाँ जैसे one one zero zero one one है, एक ज़ीरो और ऐड कर दिया कि ये दोनों पुश बैक हो जाएंगे, ये ज़ीरो दिखेगा तो ये पुश बैक हो जाएगा, फिर ये दोनों काउंट होगा, फिर ये ज़ीरो दिखेगा तो ये दोनों पुश बैक हो जाएंगे। तो यही है और कुछ नहीं है। तो इसीलिए मैं ज़ीरो ऐड किया था, ये ज़ीरो का मैंने बता दिया। अब देखिए अब क्या किया, सॉर्ट कर दिया। सॉर्ट करने से क्या होगा, जैसे मैंने यहाँ बताया था, सॉर्ट करने से ये ऐसे सॉर्ट हो जाएगा। अब अब क्या करेंगे हम, अब हम एक एक स्किप करके सबको ऐड कर देंगे। एक एक स्किप करके फाइव ऐड कर दिए, सिक्स जो दूसरा प्लेयर वो उठाएगा, फाइव हमारा होगा, सिक्स दूसरे का, फोर दूसरे का होगा, फिर टू हमारा होगा। तो यही हम कर रहे हैं कि हम ऐड कर दे रहे हैं और लास्ट में आंसर प्रिंट करते रहे हैं, जो मतलब कितना हम उठाए टोटल वंस, ये प्रिंट हो गया। तो सिंपल सा था, इतना ही प्रोग्राम था। तो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलें और Telegram भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं बहुत कुछ पोस्ट करते रहता हूँ, जैसे फ्री कोर्सेस हो या फिर Internship या कुछ बहुत सारे ऐसी चीज़। तो तब तक के लिए धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सी सॉल्व करेंगे।
Hold up.